तो है गाइस विल्कम बेक चू अधा वीडियो तो बहुत बहुत स्वागत है आपके यूटूब चैनल बिश्टन बॉई मैं मैं हूँ आपका हुआ शारूल और आप देखरों बिश्टन बॉई चैनल तो गाइस केसे हो आप लोग यार उमिद करता हम बहुत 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 लिए यह गेम आज के दिनों में पूरा एकदम हाई लेवल का हो चुका है यहां तक पबजी को भी टक्कर देने का माफिक हो चुका है ठीक है अगर बात करें दो साल पहले यह गेम कुछ इस तरह था आप इस गेम प्ले को देखके समझना मत कि यह कुछ दूसरा गेम है यह imperative फ्रीफाइर ही गेम है आपको बस इसका ग्राफिक्स दो साल पहले का ऐसा था यह बताने वालाऊ कैसे इसके प्रॉफरमेंस थे कैसे से करेक्टर का मुमेंट से आपको दिखाने वाला हूँ तो देखिए इस बीडियो को और जानिये कि इतने दो साल में फ्रीफाइर कितन PUBG से पहले Free Fire ने 100 million touch किया था अगर आपको पता नहीं है तो मैं बता देता हूं जब PUBG 100 million touch नहीं कर पाया उससे पहले Free Fire ने 100 million touch किया तो यह बहुत ही बड़ी खुशकबरी है यार मेरे इसा गेम अभी तक अगर बात की जाए अभी अभी हाली में जो गेम चल रहा है वो है Free Fire और PUBG लेकिन PUBG हर कोई नहीं खेल पता क्योंकि अपने मुबाइल पे जो गेमिंग का लेगिंग प्रोब्लेम ज्यादा दिखाता है ले तो आज मुझे एकिन हो रहा है कि यह गेम आज इतना हाइफाइ हो चुका है जिसका मतलब बात की जाए तो हर जगह में इसका चर्चा है लेकिन हाँ पता दू कि PUBG थोड़ा फैमस ज्यादा है लेकिन सच बताओ तो PUBG से ज्यादा गेम खेलते है Free Fire को लेकिन Free Fire ज्यादा आद अभी हमारा जो launching pet है वह भी आ चुका है तो एसा कोई गेम नहीं है जो हवा में fire हो सके है तो हवा में हम fight कर सकते तो Free Fire ने ये भी possible कर दिया कि हम वहा में भी fire कर सकते हम अगर बात की जाए fortnight की fortnight में भी fire कर सकते है वह बनाइट ये तो जिनको पता है तो वह आलग बात है और यह देखो हमारा जो हेंगर का जगह है पहले हमारा एक छोटा समय था मतलब छोटा में बताएं तो पुरा बहुत छोटा था तो एक दम बस हेंगर का ही एक टुकड़ा था और ज्यादा नहीं और I think मेरे साब से 27 लोग ही थे जो पहले का स्टाडिंग के बात कर रहा हूँ है एंड एक चीज अच्छा था कि आप जवाल होता हूँ वाल के आर पार देख सकती हो Э刚才 अफ़ने कर सकती हूँ आप देख सकते हो और पहले का जो बॉकस आप देख सेकतों उसमें क्थे खुला रहता है मत्त doute स्शूरी बॉक्स रहता है तो बोक्स को श कुलना पड़ता तो इस इस अपडेट जाते जाते इतना हाइफ हो गया और मेरे सबसे यह एक बहुत ही अच्छा गेम रहा है मेरे अगर बताए जाए तो और आप सब का भी फैबरेट गेम है यह मुझे ही पता है सब को और पहले शायद AWM नीचे मिल जाता था अभी ड्रॉप करना पट रहा ह अभी तक कोई भी लेकिन इस बंदे ने मतलब उतरते ही AWM मिल गया तो मतलब लग रहा है कि पहले गेम का कुछ रूल्स अलग था कुछ बहुत सारे चीज़ अलग थे बट अभी थोड़ा बहुत चेंज हो गये जिसके कारण बहुत अच्छा हुआ पहले का जो गेम था वो गरिना के टीम अगर टीम मेंबर से कोई देखता है तो मैं एक चीज़ रिकमेंड करूंगा हमारे जो इंडिया में जो चीज़ आप दूसरे कंट्री में लगाते हो जैसे दूसरे कंट्री में टूनामेंट वगरा होता है तो हम यह सोचेंगे कि आप अगर हमारे यहां पे कुछ इस तरह की बहुत बड़ी बात हो गा क्योंकि अगर बात किया तो इंडिया में बहुत सारे ऐसे है जो मतलों तूनामेंट, खेलने के बहुत कोशิश करते हैं अभी हाल से में करने यह लिगा आदमी Нचा भुट आदमी नहीं था बट इंडिया का मैच हुआ बोलके मुझे कोई आइडिया नहीं है लेकिन बाकी कंट्री का हुआ है तो मैं यह चीज रेकॉमेंड करूंगा कि अगर कोई बंदा हमारा गरीना की तरफ से देख रहा है तो प्लिस आप इंडिया को इंडिया को भी ऐसे मौका देख रीजिये कि हम भी इस गेम के मतलब प्रणामेंट कुछ इंज्जोय कर पाए ठीज बीख तो अगर आपको एसा अच्छा लगे तो प्लिस एसा कुछ कीजिये जो हम भी मतलब इस गेम क्या टूणामेंट केल सके ग्लोबली वर्ड वर्ड्कप जैसा जो अब्या हाली म में है चलता है दूसरे डिवाइस में चलने के बहुत मुश्किल है वान जी बी टू जी बी रहम में तो पब जी तरी जी पी रहम में भी चलने का नाम नहीं लेता क्योंकि अभी पब जी ज्यादा अपडेट होके जब पब जी मैंने पहली बार डाउनलोड किया था तो पास है तो बात बोली जाए तो अभी भी हमारा एक नंबर में रहेगा अगर एंड्रोइड की बात की जाए तो तो बहुत भी बड़िया गेम है यार मेरे को तो दिल छुग गया मैं जब भी खेलता हूं फ्री फारी खेलता हूं लेकिन पब जी खेलके वह सेटिसफेक्शन नहीं मिलता जो फिरिफायर में मिलता है क्योंकि ओपन ओपन वर्ल्ड है जैसे कि पब जी की बात की जाए तो जब पब जी का जोन एकदम छोटा हो जाता है तो सब सेनक में साब बनके लेटे होते हैं पास में आके आपको पता भी ने चलाएगा कि आपके पास बंदा है त लेकिन फिरिफायर की बात की जाए तो ओपें चैलेंज है मारो या तो मरो यह चीज मुझे अच्छा लगा फिरिफायर के बाकी तो सब कुछ बटर है और यह है दो हजार 2016 का यह तो 2017 का गेमप्ले है तो यह दो सालों में गरिना ने बहुत अच्छा एक अपडेट लाकि अभी यह जो गेम खड़ा किया है बहुत ही मतलब जकास है और आप देख सेकते हो इसका जो पहले का क्वालेटी है ना बहुत ही गंदा था बट अभी जो है ना मतलब कहते है रात और दिन का मतलब अंतर है तो हमने ही मतलब इतने उपर ले जाके मतलब गेम को इतना यह किया तो मैं एक जिस गरिना वाले से रिकमेंड करूंगा वह से के तो हमारे इंडिया का भी इतना फैसलिटी दीजिए जो आप दूसरे कंट्री को भी देते हो क्योंकि हम भी इस कंट्री जहां पर फिरिफायर का ज़्यादा एक्टिविटे आदमी नहीं मिल रहे हैं अगर आप लोग थोड़ा चीज और अपडेट करके इंडिया के लिए भी कुछ टुनामेंट रग दे तो बहुत ही बड़े रहोगा और यह वीडियो में कुछ और टपिक में बनाना ताउजन हो चुका है मतलब यह मतलब मैं सपना सपना जैसा लग रहा है लेकिन हकिकत तो यह है कि हाश्च में फोर्टी सोरी ठाटी फोर ताउजन हो चुका है तो आप सब का यार दिल से शुक्रिया क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं तक इतना आगे तक हम निकल जाएंगे यह तो अभी तो बहुत बड़ा सपना है अभी तो बहुत आगे जाना अभी तो आप सब का साथ चाहिए उससे ही बने रहे हैं कभी पीछे मज़ जाहिंए में भी रहाँगा आपके सTh cybersecurity न पपछला नेया वीडियो और आ जाएगा आप ťेंशन मत क्रों मैं थ्वेवेसा दिला के हो रहा हो थोड़ा बहुत यहां पर परिशानी है इसलिए थोड़ा बहुत बाँड बीडियो डिला हो रहा है और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रू बताना और यह है फ्रीफाइल लवर्स के लिए जो पुराना गेमपले देखके थोड़ा आपको दिल को सुकुन मिल जाएगा और नया गेमपले इंजोई करो गेम को और मैं मिलूंगा एक नए वीडियो में नया कुछ टॉपिक नया कुछ अपडेट लेके तो आल सी नेक्स्ट वान गुड